आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Aadhaar card को कैसे डाउनलोड करते हैं। तो आज इसी टॉपिक पे वीडियो लेके आए हैं। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगेगा तो एक बार लाइक भी कर दीजिएगा। अगर चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कैसे Aadhaar card को डाउनलोड करते हैं।
दोस्तों अब आपको Aadhaar card download करना बताएंगे। डाउनलोड करने के लिए सर्च और टाइप जो यहाँ दिखा रहा है, इसमें हम वेबसाइट को टाइप करेंगे। U I D A I आप टाइप कीजिएगा, जैसा कि हम आपको टाइप करके दिखाते हैं। टाइप करने के बाद यहाँ देखिए ये ओपन हो रहा है। ओपन हो गया। इसको डेस्कटॉप मोड में कर देते तो ज़्यादा समझ में अच्छे से आएगा। जैसा कि देखिए ये वेबसाइट ओपन हो गया। यहाँ जो सबसे पहला वेबसाइट है वो आपको हम जूम करके दिखा देते हैं। इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये गवर्नमेंट का ऑफिशियल वेबसाइट है। उसका देखिए यहाँ पे देखा रहा है select your preferred language to enter the website. अब यहाँ से हम आपको जूम करके दिखा देते हैं। यहाँ पे बहुत सारा लैंग्वेज है, इसमें से हम इंग्लिश लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पेज ओपन हो रहा है, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे देखिए पेज ओपन हो गया। पेज ओपन होने के बाद देखिए क्या करना है। यहाँ पे देखिए बहुत सारा ऑप्शन है। गेट आधार है, अपडेट आधार है और आधार सर्विस है। तो हमको गेट आधार वाले ऑप्शन में आना है। यहाँ पे देखिए check aadhar status है, डाउनलोड आधार आपको जूम करके दिखा देते। देखिए डाउनलोड आधार है, इसी पे क्लिक करना है। अभी डाउनलोड आधार पे क्लिक करेंगे। डाउनलोड आधार पे क्लिक करने का देखिए वेलकम टू माई आधार है। उसमें देखिए स्क्रॉल करने के बाद यहाँ नीचे देख सकते हैं डाउनलोड आधार है, इस पे क्लिक करेंगे। जैसा कि क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आपके पास तीन विकल्प है डाउनलोड करने का। एक आधार नंबर से कर सकते हैं, दूसरा इनरोलमेंट आईडी से कर सकते हैं, तीसरा वर्चुअल आईडी से कर सकते हैं। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट आधार नंबर से, दूसरा इनरोलमेंट नंबर भी आप अगर आप चाहते हैं कि इनरोलमेंट नंबर आईडी से हम अपना Aadhaar card download करें तो उससे भी कर सकते हैं। तीसरा वर्चुअल आईडी है, उससे भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले वाले आधार नंबर पे सेलेक्ट करते हैं क्योंकि हम इसी से आपको डाउनलोड करना बताएंगे। अब इसमें क्या करेंगे, हम अपना आधार नंबर को टाइप करेंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। जैसा कि आपको दिख रहा होगा आधार नंबर हम टाइप कर दिए हैं। अब कैप्चा फिलअप कर देते हैं, फिलअप कर देते हैं, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। अब देखिए कैप्चा फिल कर दिए। उसका यहाँ देखिए सेंड ओटीपी है, इस पर क्लिक करते हैं। देखिए इनवैलिड कैप्चा लग रहा है, कैप्चा हमने गलत टाइप कर दिया, उसका फिर से सही से टाइप कर देते हैं। देखिए फिर से कैप्चा हमने टाइप कर दिया। अब सेंड ओटीपी पे क्लिक करते हैं। अब देखिए OTP successfully dispatch to you, जो नंबर है दिया गया वो इसी मोबाइल में लगा हुआ है, इसी पे ओटीपी आया है। अब ओटीपी को हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं, देख लेते हैं ओटीपी क्या है। जैसा कि आपको दिख रहा होगा four zero three six four three, four zero four zero फोर जीरो हो गया, three six three six four three. ये ओ टी पी आया है, हमने ओ टी पी को डाल दिया है। अब वेरीफाई एंड डाउनलोड पे क्लिक करते हैं। अब देखते हैं आगे क्या होता है। अब देखिए क्या आ रहा है, congratulation your Aadhaar card has been successfully download, मतलब हमारा Aadhaar card download हो चुका है। अब दिखा क्या रहा है, the Aadhaar letter PDF the password will be in eight character, मतलब Aadhaar card जो है आठ कैरेक्टर के पासवर्ड के साथ है। यहाँ देखिए ऊपर में सही का निशान भी है। देखिए डाउनलोड कंप्लीट है। अब आपको Aadhaar card को ओपन करके दिखाते हैं इसमें क्या क्या है। पहले देखिए समझ लेते हैं यहाँ क्या है। The Aadhaar letter PDF password will be in eight character, combination of the first four letter of your name. जैसे मेरा नाम सोनू है तो चार कैरेक्टर मेरा नाम का होगा। In capital letter and year of birth, मतलब बर्थ उन्नीस सौ पंचानवे, छियानवे, संतानवे जो भी है चार अंक का वो होगा। तो अब हम आपको ना Aadhaar card आपको ओपन करके दिखाते हैं। अब यहाँ ओपन करने के लिए इस पर क्लिक करते हैं। अब देखिए जैसा कि ये ओपन हो रहा है, आपको दिख रहा होगा। अब ये पासवर्ड मांग रहा है। पासवर्ड में पहले हम अपना नाम डाल देते हैं, जैसा कि हमने डाल दिया है। अब डेट ऑफ बर्थ का जो ईयर है वो हम डाल देते हैं, डाल चुके हैं। अब ओके पे क्लिक करते हैं। ओके पे क्लिक करने पे आप हमारा Aadhaar card देख सकते हैं। हम आपको इसको ब्लर कर देंगे सिक्योरिटी के पर्पज़ से, हम आपको नहीं दिखाएंगे डिटेल्स। तो इस तरीका से आप आसानी से Aadhaar card download कर सकते हैं। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।